तो हेलो दोस्तों, Matel Mechanical यूट्यूब में आपका स्वागत है। तो गाइज हमारे चैनल पे आप जो नए हो तो हमारी चैनल सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि आने वाला वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिले। तो गाइज देखिए, आज मेरे पास आई है बजाज सिटी हंड्रेड और आज का इस वीडियो में मैं ये ट्रिक बताने वाला हूँ बजाज सिटी हंड्रेड का पिस्टन रिंग कैसे फिटिंग करते हैं और उसका गैपिंग किस तरह रखते हैं, वो आज का इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले गाइस देखिए, ये है बजाज सिटी हंड्रेड का पिस्टन। देखिए तो गाइस आज का इस वीडियो में उसकी गैपिंग किस तरह रख जाता है तो आज का इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले देखिए, ये है उसका इनलेट भाग, जहाँ कार्बोरेटर का सप्लाई आता है या तो गाइस सभी गाड़ियों में अलग अलग तरीके से रिंग फिटिंग किया जाता है। तो गाइस देखिए, इस की ये गाड़ी में मैं आपको दिखाने वाला हूँ किस तरह उसकी रिंग फिटिंग करते हैं। तो गाइस देखिए, रिंग फिटिंग किस तरह रखते हैं उसका सेटिंग आपको बहुत देखना ज़रूरी है, उसका गैपिंग कहाँ रखना है। तो इस वीडियो में आपको मेरे लाइव आपको एंड तक बनने रहना है। तो गाइस देखिए, ये उसकी पिस्टन रिंग है। तो गाइस इसको बोलते हैं, सबसे पहले देखिए ये है उसकी ऑयल रिंग। तो गाइस देखिए, ऑयल रिंग का आपको एम बनना चाहिए, आपको शायद मालूम होगा, कहीं मैकेनिक बाइक बोलते हैं उसका डब्ल्यू बनना चाहिए, पर गाइस मैं तो अपने एक्सपीरियंस से उसका एम ही बनाता हूँ। और इसके बाद देखिए, ये है उसकी पतली वाली ऑयल रिंग, जो ऑयल रिंग के बिल्कुल बगल में लगती है। उसके बाद देखिए, ये उसकी दूसरी रिंग ऑयल रिंग है, उसको बोलते हैं ऑयल रिंग एक्सपांडर। तो ये सभी रिंगो है उसके पिस्टन में फिटिंग होती है। उसके बाद देखिए, ये उसकी है कंप्रेसर रिंग टॉप टू, क्योंकि ये दिखने में अलग ही दिखती है, तो इसमें ये कुछ कंप्रेसर रिंग है। उसके बाद देखिए, ये है भी टॉप वन रिंग। देखिए तो ये थी सभी उसकी रिंगें। और ये है उसकी गजन पिन जो पिस्टन को लॉक करती है। देखिए, और इसके बाद देखिए ये है उसको जो दो लॉक है जो गजन पिन के लेफ्ट और राइट छेड़े पे लगता है। तो ये है उसके दो लॉक। उसके बाद गाइस देखिए, ये है उस पिस्टन कौन सी कंपनी का है। देखिए ये गोएज कंपनी का पिस्टन है, Bajaj city hundred set number, और उसकी प्राइस भी दे दी गई है। और तो गाइस देखिए पिस्टन के बारे में मैंने जानकारी दे दी उसके रिंगे के बारे में। अब गाइस चलो गाइस स्टार्ट करते हैं उसके रिंग फिटिंग करने के। तो चलो सबसे पहले लगाएंगे हम उसकी ऑयल रिंग। तो देखिए ये है ई एक्स यानी कि एग्जॉस्ट वाला भाग। तो गाइस देखिए ये एग्जॉस्ट वाला भाग में देखिए ये है उसकी ऑयल रिंग। तो गाइस देखिए एग्जॉस्ट वाला भाग में ये ऑयल रिंग को आपको एम बनाना है। देखिए तो गाइस देखिए इसका कट है वो एग्जॉस्ट वाला भाग है, यहाँ पे उसका कट रखना है। देखिए इस तरह। तो गाइस देखिए ऑयल रिंग का सबसे पहला कट आपको यहाँ रखना है। तो देखिए ये ऑयल रिंग है और इस ऑयल रिंग को मैंने कट है उसका कहाँ पे रखना है आपको मैंने बता दिया है। उसके बाद आएगी उसके बगल में लगती है जो ऑयल रिंग एक्सपांडर उसको बोलते हैं। तो वो रिंग का कट आपको कहाँ रखना है, तो कहीं देखिए उसका पहला कट इनलेट की तरह बिल्कुल इसके साइड में आपको रखना है। देखिए इस तरह। तो ये रिंग का कट यहाँ पे रखना है इनलेट की तरह बिल्कुल उसके साइड में। और इसके बाद आएगी उसकी दूसरी रिंग। देखिए तो गाइस देखिए दूसरी रिंग का कट भी आपको इनलेट की तरह उसके राइट साइड में रखना है। तो गाइस देखिए इस दो रिंग है उसको लेफ्ट और राइट साइड में दो कट आपको रखना है और ये इनलेट की तरह। तो गाइस देखिए ये दो रिंग का कट मैंने आपको फिटिंग कर दिया, वो कई मैं आपको मार्कर से आपको दिखाऊंगा। तो गाइस देखिए ये तीन रिंग कुल लग चुकी है। उसके बाद आएगी कंप्रेसर रिंग। तो गाइस देखिए कंप्रेसर रिंग का टॉप टू का कट आपको इनलेट की तरह रखना है। जहाँ कार्बोरेटर का सप्लाई आता है वहाँ आपको ये इनलेट की तरह का कंप्रेसर रिंग टॉप टू का कट रखना है। देखिए तो गाइस देखिए टॉप टू का रिंग का कट और इसके बाद टॉप वन रिंग। तो गाइस टॉप वन रिंग का कट आपको एग्जॉस्ट की तरह रखना है। देखिए इस तरह रखना है। देखिए ई एक्स जहाँ लिखा है वहाँ टॉप वन का कट रखना है। इसके बाद टॉप टू का कट इनलेट की तरह। तो गाइस देखिए सारी पिस्टन रिंग का कट मैं आपको मार्कर से दिखाऊंगा, यानी कि इस पूरा वीडियो में मैं आपको मार्किंग करके दिखाऊंगा तो कहाँ कहाँ पे उसका कट रखना है। तो गाइस देखिए ये था बजाज सिटी हंड्रेड का पिस्टन। और गाइस पिस्टन रिंग फिटिंग करने का सही तरीका आपको मैं दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले देखिए ये है उसकी ऑयल रिंग का कट एग्जॉस्ट की तरह ये एम बनना चाहिए। देखिए ये मार्कर से आपको मैं लाइव दिखाऊंगा। तो देखिए वो एग्जॉस्ट की तरह आपको एम बनाना है। और दूसरी जो दो पतली वाली रिंग का कट है देखिए, तो पतली वाली रिंग का कट आपको इनलेट की तरह देखिए, सबसे पहला कट यहाँ पे लेफ्ट साइड में देखिए ये है उसका पहला कट। उसके बाद ये उसका दूसरा कट, देखिए इनलेट की तरह रखना है वो दो पतली वाली रिंग का कट। उसके बाद आएगी टॉप टू रिंग, यानी कि कंप्रेशन रिंग, दिखने में अलग ही लगती है, ब्लैक कलर की होती है और साइज़ में बड़ी होती है। तो गाइस देखिए ये है उसका टॉप टू का कट। और इसके बाद टॉप वन का कट आपको एग्जॉस्ट की तरह रखना है। देखिए तो ये था टॉप वन का कट। इसके बाद गाइस आपको मैं मार्कर से दिखाऊंगा। तो ये कट है पतली वाली रिंग का पहला कट, देखिए, और ये उसका पतली वाली रिंग का दूसरा कट, और उसके बाद टॉप टू का कट इनलेट की तरह, और ये टॉप वन का कट एग्जॉस्ट की तरह। तो गाइस देखिए इस रिंग के बारे में मैं आपको यहाँ मार्किंग करके आपको दिखा रहा हूँ। तो टॉप टू देखिए इनलेट की तरह और एग्जॉस्ट की तरह टॉप वन। तो ये है आपको मार्कर से मैं रिंग की गैपिंग कहाँ रखना है वो आपको मार्किंग के देखिए मार्किंग करके आपको एक पिस्टन में दिखाने वाला हूँ। तो देखिए ये है एग्जॉस्ट वाला भाग, ये देखिए ये एग्जॉस्ट वाला भाग की तरह टॉप वन का आपको रखना है। तो इस तरह रिंग फिटिंग करोगे बजाज सिटी हंड्रेड में तो आपकी गाड़ी कभी धुआं नहीं निकालेगी और आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो गाइड देखिए जहां मैंने I N लिखा है वहां आपको टॉप टू रखना है। और देखिए ये है ई एक्स यानी कि एग्जॉस्ट। तो गाइड ये था रिंग फिटिंग करने का सही तरीका। तो हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब करना, ऐसे सारे वीडियो हम बना।